नमस्कार मैं हूँ सैप खान और आप देख रहे हैं एचे नियूस आई ये नज़े डालते हैं आज की एक खास खबर पर 35 लाग की ड्रक्स के साथ बंटी बबली ग्रफस्तार रेलवे लाइन पर यूवाओं को बेशती थी हिरोईन मुंबई के दहिसर पुलिस स्टेशन की हद में डी सीपी स्क्वैड ने बंटी और बबली को ग्रफतार किया है जो मुंबई में वल्सो से ड्रक्स के कारोबार में लिप्त थे पुलिस ने इनके पास से 295 ग्राम हिरोईन जप्त किया है जिसकी कीमत करीब 35,40,000 रुपे बताई जा रही है वहीं पुलिस द्वारा मिली जानकारी के अनुसार या पती पतनी दहिसर के अंबावाली इलाके में रहते हैं दोनों ड्रक्स की खेप खरीद कर बेशने का काम करते हैं वहीं इनके उपर पहले भी ड्रक्स बेशने का आरूप लगा है आपको बतावे कि जोन बारा के DCP सोमनात घारगे को सूचना मिली थी कि दहिसर इलाके में कुछ लोग ड्रक्स का कारोबार करते हैं वहीं सूचना के आधार पर DCP स्क्वेट की ATC टीम ने दहिसर के अंबावाली जक्सन पुस्प बिहार कालोनी दहिसर पूरू में छापे मारी की जिसमें जमीर बाबू मुजावर 37 वर्स और फरजाना जमीर मुजावर 31 वर्स को हिरासत में लेकर जब जाच परताल किया तो इनके घर से 295 ग्राम ड्रेक्स हिरोइन जप्त की गई जिसकी कीमत 35,40,000 रुपए है वहीं जाच में यह भी पता चला की यह दोनों पती-पतनी हैं जो लंबे समय से ड्रेक्स का कारोबार चला रहे थे वहीं इनके उपर दहिसर पुलिस ने धारा 8 का, 29 का और NDPS Act के तहत कारवाई कर दोनों को गिरफतार किया है जिनको नयायालय ने 11 माई तक पुलिस हिरासत में रखने का आदेश दिया है वहीं दहिसर पुलिस की जाच में यह पता चला है कि यह दोनों अंबावाली रेलवे पतरी पर सुबा 11 बजे से रातरी 3 बजे तक ड्रक्स बेशने का काम करते थे वहीं पुलिस ने जाच में यह भी पाया कि इनके उपर कस्तुर्बा पुलिस स्टेशन में साथ से ज्यादा NDPS Act के तहत मामले भी दर्ज है पेस है मुंबई की यह एक रिपोर्ट दिनांग 5 मई को खबर मिली कि एक घर में यह जो नशिला पदार्थ है वो रखा गया है तो यह खबर को आगे बढ़ा के एक पथक भेजाता यह पथक ने वहाँ रेड किया और उनको वहाँ काफी मातरा में हिरोईन मिला है तो 95 ग्रैम हिरोईन है उसकी जो मार्केट प्राइज है वो है 35 लाग रुपया तो यह वहाँ के जो दो लोग मिले जिनके पास यह हिरोईन मिला यह दोनों का एरेस्ट किया है इनके पहले इनके उपर कोई इस तरह शाग गुना दाखिल है यह लोन क्रिमिनल्स है कि इनके खिलाफ एंडी पीएस के तहत और भी गुने दाखिल है और यह एक रेकॉर्ड पे उनका जो है को नडी पीएस को बहुत सारे क्राइम रजिस्टर्न है क्या है काफी समय से सब् गांजा वगरा भी मिला है अभी इनके पास फिरोइन मिला है इस प्वेस्टिकेशन कर रहे हैं कि उन्होंने कहां से लाया और आगे किस तरह से वो सप्लाइ कर रहे हैं